जय हिंद दोस्तों, मैं गगनदीप आप सभी का स्वागत करता हूं proud group of NCC YouTube channel पर। और अगर आप NCC ए, बी या सी सर्टिफिकेट का एग्जाम देने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें हम वे सभी क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं और जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो ये वीडियो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होने वाली है। सबसे पहला क्वेश्चन जो आज की वीडियो का है वो है क्वेश्चन नंबर सिक्स, और ये है कि what are the causes factors against national integration, यानी कि राष्ट्रीय एकता विघटित करने वाले कौन-कौन से तत्व होते हैं। तो सबसे पहले तो हम यही समझते हैं कि राष्ट्रीय एकता होती क्या है। देखो, हम किसी भी धर्म से हों, किसी भी कास्ट से हों, किसी भी स्टेट से हों, किसी भी क्षेत्र से हों, उसके बावजूद भी हमें एक भावना होती है कि हम सब भारतीय हैं, और यही जो भावना होती है इसे ही हम राष्ट्रीय एकता यानी कि नेशनल इंटीग्रेशन कहते हैं। लेकिन कई बार जो नेशनल इंटीग्रेशन है, कुछ फैक्टर जो होते हैं वो उसको अफेक्ट करते हैं, यानी कि कुछ फैक्टर्स जो हैं उसको विघटित करते हैं। और वे कौन-कौन से फैक्टर हैं? वो फैक्टर हैं यानी कि सांप्रदायिकता, दूसरा है भाषावाद, तीसरा है क्षेत्रीयता की भावना अगर किसी में है, चौथा है जातिवाद की भावना, और कुछ कई टाइम पर राजनीतिक दल, और फिर है आर्थिक असमानता और विदेशी तत्व। ये कुछ ऐसे फैक्टर होते हैं, ये कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो नेशनल इंटीग्रेशन यानी कि जो राष्ट्रीय एकता की भावना होती है उसे प्रभावित करते हैं। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में छः मार्क्स का यानी कि सिक्स मार्क्स का ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया और कई बार पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अब हम बढ़ रहे हैं और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you mean by national integration. ये मैंने अभी आपको बताया कि राष्ट्रीय एकता से आप क्या समझते हैं। तो राष्ट्रीय एकता एक मनोभाव होता है जिसमें निष्ठा, एकता और भक्ति की भावना होती है, जिसका मुख्य केंद्र बिंदु होता है राष्ट्र, यानी कि हम सभी एक देश के वासी हैं, ये जो फीलिंग होती है इसी को हम नेशनल इंटीग्रेशन, इसी को हम राष्ट्रीय एकता कहते हैं। और ये सभी के सभी question very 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 important question है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। इससे पहले भी के जो क्वेश्चन हैं वो मैं ऑलरेडी करा चुका हूं, उसकी भी एक वीडियो मैंने बनाई है और इन सभी क्वेश्चंस की ये लगातार मैं बनाता रहूंगा वीडियोस। तो इसकी एक मैंने प्लेलिस्ट बना दी और उस प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वीडियो के एंड में भी आपको जो प्लेलिस्ट का लिंक है वो मिल जाएगा। वहां से जाके आप पूरी की पूरी प्लेलिस्ट को देख सकते हैं ताकि आपका कोई भी टॉपिक ना छूटे और आपकी तैयारी बहुत ही बेहतर तरीके से हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है कि what is the aim and purpose of a national integration camp. What is the aim and purpose of national integration camp, यानी कि राष्ट्रीय एकता शिविर में आप कौन-कौन सी, आपको कौन-कौन सी बातें सिखाई जाती हैं। सबसे पहले तो आप एक बात समझ लो, नेशनल इंटीग्रेशन जिसको हम एनआईसी भी कहते हैं, इसका अब नाम बदलकर नया कैंप रख दिया गया है जिसका नाम है अब ईबीएसबी। ईबीएसबी की फुल फॉर्म होती है एक भारत श्रेष्ठ भारत कैंप। एक भारत श्रेष्ठ भारत कैंप को पहले एनआईसी यानी कि नेशनल इंटीग्रेशन कैंप के नाम से जाना जाता था। तो ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ सकता है कि ईबीएसबी कैंप को पहले किस नाम से जाना जाता था या फिर नेशनल इंटीग्रेशन कैंप को अब किस नाम से जाना जाता है। दूसरा ये पूछा जा सकता है कि एनआईसी की फुल फॉर्म बताओ या ईबीएसबी की फुल फॉर्म बताओ। तो किसी भी तरीके से क्वेश्चन आ जाए आपको इसका आंसर पता लग जाएगा अगर आप ध्यान से सुन रहे हैं तो।
ये जो क्वेश्चन है ये सात मार्क्स में क्वेश्चन पूछा गया। अब ये क्वेश्चन इस तरीके से भी आ सकता है कि जो हमारा एक भारत श्रेष्ठ भारत कैंप होता है उसमें आपको कौन-कौन सी बातें सिखाई जाती हैं। तो आंसर यही रहेगा कि अपने राष्ट्र से प्रेम करना सिखाया जाता है, जातिगत तथा क्षेत्रीय हितों की अपेक्षा राष्ट्रहित को महत्व देना, यानी कि हम सिर्फ अपनी स्टेट के बारे में या अपने क्षेत्र के बारे में न सोचें बल्कि पूरे देश के बारे में सोचें, भाईचारा को बढ़ावा देना, व्यापक शिक्षा का प्रसार करना, यानी कि एक एक्सटेंसिव नॉलेज हमें मिले, सामाजिक समानता को बढ़ावा देना और देशाटन को प्रोत्साहित करना। देशाटन मतलब हम देश के अंदर सभी जो डिफरेंट डिफरेंट जगहें हैं उन्हें जाकर देखें, क्योंकि ये जो ई बी एस बी यानी कि एन आई सी कैंप होता है ये वन ऑफ दी बहुत ही एंजॉयमेंट वाला कैंप होता है जिसमें हम किसी स्टेट में जाते हैं जहां पर ये एन आई सी कैंप लगता है। जैसे मैं जब, मैंने जब एस एन आई सी अटेंड किया था, एस एन आई सी की फुल फॉर्म होती है special national integration camp. Special वे इसलिए होते हैं क्योंकि वे स्पेशल जगह पर होते हैं। मेरा जो कैंप था एन आई सी का वो था नागालैंड में, नागालैंड में दीमापुर, दीमापुर जगह है, दीमापुर में पटकई क्रिश्चियन कॉलेज है, वहां पर हमारा कैंप लगा था। तो वहां पर हमें नई जगहें देखने को मिली और वहां पे पूरी कंट्री से कैडेट आए थे, उन सभी से बातें करने का मौका मिला, एक दूसरे के कल्चर को समझने का मौका मिला। तो इस तरीके से यह कैंप राष्ट्रीय एकता को बढ़ाता है, जैसा इसका नाम था पहले नेशनल इंटीग्रेशन कैंप। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि write the main basis of a nation building. तो नेशन बिल्डिंग यानी कि राष्ट्र निर्माण के प्रमुख आधार कौन-कौन से हैं? देखो सबसे पहले तो भौगोलिक एकता। भौगोलिक एकता मतलब एक क्षेत्र होना चाहिए किसी भी देश का, इतिहास होना चाहिए, राजनैतिक एकता होनी चाहिए, सामाजिक एकता होनी चाहिए, धार्मिक एकता होनी चाहिए, जातीय एकता और राजनैतिक एकता, ये दोबारा से पॉइंट लिखा हुआ है। मेन बात है कि नेशन बिल्डिंग का मतलब ही यहाँ पे यही है कि राष्ट्र निर्माण जब ही होगा जब हर तरह से वहां पर यूनिटी हो और हर तरह की यूनिटी हो, चाहे वो भौगोलिक एकता की हम बात करें, ऐतिहासिक एकता की हम बात करें, हम बात करें राजनैतिक एकता की या फिर सामाजिक एकता की या फिर धार्मिक या जातीय एकता की, तो सभी तरह की एकता वहां पर होनी चाहिए जहां पर हम नेशन बिल्डिंग की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, very very important question है और यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेज पूछे गए हैं। देखो आपके एग्जाम में फिल इन दी ब्लैंक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट डेज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपके एग्जाम में फुल फॉर्म पूछी जाती हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये सारी की सारी बातें कि क्या क्या आपके एग्जाम में पूछा जाता है। इसके अलावा शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वन लाइनर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये जितनी भी वैरायटी होती है, जब हम NCC हैंडबुक पढ़ते हैं तो वहाँ पर हमको थ्योरी थ्योरी मिलती है और उससे हम इतनी अच्छी प्रैक्टिस नहीं कर पाते। और दूसरी क्या बात होती है कि NCC हैंडबुक जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा हैवी होती है एक तरीके से, मतलब बहुत सारा मटेरियल उसके अंदर होता है और वो जब हम एग्जाम के लिए तैयारी करनी होती है तो सारी हैंडबुक को याद करना थोड़ा हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। और जब हमारे दिमाग में होती है कि काश हमारे पास NCC के नोट्स होते जिसमें ये सारी की सारी चीज़ें दी होती, तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए NCC नोट्स इन हिंदी के नाम से एक पीडीएफ तैयार की गई है जिसके अंदर ये सारी की सारी चीज़ें लेकिन सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके अलावा previous year solved question paper भी उसके अंदर डाले गए हैं और ये पीडीएफ हिंदी हिंदी के अंदर अवेलेबल है ताकि आप कम समय में, यानी कि थोड़ा पढ़ के आप बेटर रिजल्ट प्राप्त कर सको, उस चीज़ के लिए NCC नोट्स इन हिंदी के नाम से पीडीएफ बनाई गई है। अगर आप इस पीडीएफ को खरीदना चाहते हैं तो इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सएप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और व्हाट्सएप का नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। व्हाट्सएप पे मैसेज करके आप इस पीडीएफ को खरीद सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। यहाँ पे अब क्वेश्चन ये है कि पूछा गया अध्यापक दिवस कब मनाया जाता है, तो 5 सितंबर को मनाया जाता है। चिल्ड्रन डे कब मनाया जाता है, तो 14 नवंबर को मनाया जाता है। विजय दिवस कब मनाया जाता है, 26 जुलाई को मनाया जाता है। शहीद दिवस कब मनाया जाता है, तो 30 जनवरी को मनाया जाता है। और एड्स डे कब मनाया जाता है, तो 1 दिसंबर को मनाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट डेज हैं जो आपको पता होने चाहिए कि ये कब कब मनाए जाते हैं और क्यों मनाए जाते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो आपको बताना है कि अध्यापक दिवस क्यों मनाया जाता है, चिल्ड्रन डे क्यों मनाया जाता है, विजय दिवस 26 जुलाई को ही क्यों मनाया जाता है, शहीद दिवस 30 जनवरी को क्यों मनाया जाता है और एड्स डे 1 दिसंबर को मनाया जाता है। ये बात हमें पता है। अब यहाँ पे एड्स से रिलेटेड फुल फॉर्म आपके एग्जाम में पूछी जाती है। एड्स की फुल फॉर्म आपके एग्जाम में पूछी जा चुकी है ऑलरेडी, एचआईवी की फुल फॉर्म आपके एग्जाम में पूछी जा चुकी है। तो इन सभी की फुल फॉर्म का भी आपको पता होना चाहिए। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी के सभी, और आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे। एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको और बता दूं कि ये जितने भी क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूं, इन सभी के क्विज बना के, ताकि आपकी तैयारी बेहतर हो सके, आप अच्छे से क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर पाओ, तो इन सभी के क्विज बना के मैं proud group of NCC Telegram channel के ऊपर, Telegram पे जाना है, अपने जो चैनल का नाम है प्राउड ग्रुप ऑफ NCC, वो आपको सर्च करना है, आपको Telegram चैनल मिल जाएगा और वहां पे आपको डेली के डेली NCC के क्विज मिलेंगे और NCC से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, पीडीएफ्स वगैरह आपको मिलती रहेंगी वहां पे। तो आप Telegram को जरूर ज्वाइन करें, Telegram के ऊपर proud group of NCC. Next question है यहाँ पे कि भारतीय नागरिक के कौन-कौन से मौलिक अधिकार हैं। मौलिक अधिकार यानी कि जो जो भी फंडामेंटल राइट होते हैं जो हमें कॉन्स्टिट्यूशन ने दिए हैं, जो हमें संविधान ने दिए हैं, तो उसमें सबसे पहला है समानता का अधिकार, फिर है स्वतंत्रता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, शिक्षा का अधिकार, चलने फिरने का अधिकार। तो ये सारे के सारे वे मौलिक अधिकार है जो भारतीय नागरिकों को प्राप्त होते हैं। अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्य कौन-कौन से हैं, तो कर्तव्य भी आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आपको अपने अधिकारों के साथ-साथ अपने कर्तव्य भी पता होने चाहिए क्योंकि आपके एग्जाम में ये पूछे जाते हैं। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस तरह की और वीडियो मैं बनाता रहूंगा ताकि आपकी तैयारी बेहतर हो सके। सीरियल वाइज हम चलेंगे। वीडियो इसकी ऑलरेडी कुछ बन चुकी हैं जिसको प्लेलिस्ट में डाल दिया गया है और आगे भी जो वीडियो आती रहेंगी वे प्लेलिस्ट में ऐड होती रहेंगी। आप प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाके आप वीडियोस को देख सकते हैं और हर वीडियो की अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस तरह की और वीडियो के लिए जुड़े रहिए proud group of NCC YouTube channel के साथ। नेक्स्ट वीडियो तक जय हिंद, जय Bharat, thank you very much.